सब्सक्राइब कीजिए Anutic Brand Channel को और बेल आइकन को दबाएए लेटेस्ट टेकनेवलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सो हेलो एंड लेकम दौसतो आणुटेक ब्रैन्च चनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि हम इंस्टाग्राम पे जो गलती से या फिर जान बुछ कर जो फोटो कोई भी मीडिया फाइल यहां से रील्स वगरा जो भी होता है वीडियो डिलीट कर देते हैं तो उसको वापस कैसे लें तो इसके लिए इंस्टाग्राम पे एक बहुत ही अच्छा फीचर है तो चलिए मैं उसी यह बारे में आपको बताता हूँ तो वीडियो को बिना इस किए देखिएगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो चलिए मैं अपना Instagram account है वो open कर लेता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं आरे वाय योगी जी भी आ गए तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं राइट साइड में एकदम नीचे आपका जो है वो profile photo यहाँ पर दीखेगा तो simply आपको उस पर tap कर देना है उस पर जब tap करेंगे उसके बाद यहाँ पर उपर आपको three line दीखने को मिल जाएगा तो आपको three lines पर simply tap करना है उसके बाद यहाँ पर आपको first number पर एक option आता है settings का तो इस settings के option पर आपको tap करके इसको open कर लेना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर last से चौथे number पर आता है option account का तो simply आपको account में जाना है account में जाने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर आपको कई सारे यहाँ पर जो है Instagram के features देखने को मिल जाएंगे जिसमें personal information, your activity, saved, close friends बहुत सारे यहाँ पर option मिल जाएंगे आपको इसको open कर लेना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आप no recently related content करके लिख के आ रहा है क्योंकि मैंने अभी तक Instagram से जो है कोई भी वीडियो फोटो नहीं डिलिट किया है इसलिए यहाँ पर कुछ भी नहीं है दोस्तो इसमें यह भी लिखा हुआ है देख सकते हैं आप यहाँ पर दो message दिखेगा पहले वाले में यह लिखा है when you delete post stories, video and rails they will appear here only you can see them मतलब जो भी आप Instagram से delete करते हैं वो यहाँ पर saved होता है और उसे आप भी देख सकते हैं और दूसरा message जो यहाँ पर so कर रहा है they will be permanently deleted after 30 days after that you won't be able to restore them मतलब दोस्तो यह 30 दिन तक यहाँ पर रहता है उसके बाद आप इसे restore नहीं कर सकते हैं उसके बाद यह Instagram के द्वारा permanently delete कर दिया जाता है तो अगर आप कोई photo delete करते हैं वीडियो reels जो भी होता है वो आप अगर delete करते हैं तो अगर आपको उसे restore करना है तो 30 days के अंदर ही आप restore करिए नहीं तो अगर 30 days के बाद अगर आप restore करना चाहेंगे तो आप restore नहीं कर पाएंगे वो इंस्टाग्राम दोरा permanently delete कर दिया जाएगा तो यही आज की सुड़े में मुझे बताना था आसागर तो आपको यह जो इंस्टाग्राम का feature है वो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा मुझे भी अच्छा लगा था क्यूंकि अगर जैसे हम माल लिजे गलती से कोई वीडियो कोई फोटो इंस्टाग्राम से डिलीट कर देते हैं तो वो यहाँ पर सेवड होती है इंस्टाग्राम का यह बहुत ही ज़्यादा अच्छा फीचर लगा मुझे दोस्तों यहां करने से आप उन फोटो वीडियो रिल स्टोरी जो भी होगा उसे हैं से रिज्टोर कर सकते हैं लेकिन थर्टीडे के अंदर करिएगा 30 रेज के बाद आप छो चली आए माल चार रहा हो आजब के आपको यह वीडियो कैसी